हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-04 के बारे में बात करेंगे। Exam से कुछ घंटे पहले हम MHI-04 के अंदर में क्या पढ़ सकते हैं, कौन से लेसन पर हमारा विशेष फोकस होना चाहिए, Exam को लेकर क्या टिप एंड ट्रिक्स हो सकता है, इसके बारे में आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर आपके बुक के बारे में बात करें तो MHI-04 जिसके अंदर में हमें पढ़ना है भारत के राजनीतिक संरचनाओं के बारे में। प्रारंभिक भारत से लेकर आधुनिक भारत के बीच में किस तरह से राज्यों का उद्भव हुआ, क्षेत्रीय राज्यों का उद्भव किस प्रकार से हुआ और साम्राज्य का उद्भव किस प्रकार से हुआ, इनके बीच में राजनीतिक तंत्र व्यवस्था का उद्भव किस प्रकार से देखा जाता है, इसके बारे में इस बुक के अंदर में बात करते हैं। इस बुक के अंदर में टोटल सेवन ब्लॉक है और हर ब्लॉक के अंदर में तीन से चार लेसन है। टोटल ट्वेंटी सेवन लेसन को आपको कवर करना है। अगर मैं बात करूँ तो आप यहाँ पे ट्वेंटी सेवन लेसन को तो बैठकर पढ़ नहीं सकते कि भैया ये वाला भी लेसन इंपॉर्टेंट है, ये वाला भी लेसन इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे हम सिर्फ गिने चुने आठ दस चैप्टर के बारे में बात करेंगे कि अगर इन दस लेसन को अगर आप पढ़कर जाते हो, इन दस चैप्टर को पढ़कर जाते हो तो I hope so you are going to get good marks. ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर मैं फर्स्ट ब्लॉक की बात करूं तो फर्स्ट ब्लॉक के अंदर में आपको कौन से लेसन को पढ़ना है, तो इस फर्स्ट ब्लॉक के अंदर में चार लेसन आते हैं। आपके फर्स्ट ब्लॉक के अंदर में चार लेसन है, वन टू फोर, जिसके अंदर में आप पहला लेसन को पढ़ सकते हो राज्य से पूर्व राज्य तक, जिसके अंदर में अगर आप क्वेश्चन देखोगे तो तमिलकम मुखिया तंत्र के बारे में क्वेश्चन बनकर आता है कि तमिलकम मुखिया तंत्र का विकास किस प्रकार से हुआ। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसको आपको यहाँ पे लेके चलना। यहाँ पे आपका जो सेकंड चैप्टर रहेगा, सेकंड चैप्टर के अंदर में आप पढ़ोगे क्षेत्रीय राज्य से साम्राज्य तक। देखो छोटे छोटे जो क्षेत्रीय राज्य थे उनसे कैसे बड़ा साम्राज्य बना, इससे रिलेटेड क्वेश्चन बनकर आता ही आता है। तो यहाँ पे दो तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक क्वेश्चन का रहता है नाम भूसीमांकित राज्यों का विकास किस प्रकार से हुआ बौद्ध काल के अंतर्गत। ठीक है, तो यहाँ पे जो छोटे छोटे राज्य थे ना, भूसीमांकित राज्य, जो छोटे छोटे जमीन पे छोटे छोटे सीमाओं के आधार पर जो राज्य बटे हुए थे, क्षेत्रीय राज्य बटे हुए थे, उनका विकास किस प्रकार से हुआ, मतलब वो साम्राज्य किस प्रकार से बने, यही क्वेश्चन बनकर आता है। बट इसके दो फॉर्मेट में पूछा जाता है। एक तो सिंपल सा पूछ लिया जाता है भूसीमांकित राज्य क्या है, दूसरा पूछा जाता है मौर्य राज्य की प्रकृति किस प्रकार की थी। तो आप यहाँ पे दोनों को डिफाइन करोगे। अगर इसके अंदर मैं आंसर की बात करेंगे किस तरह से लिख सकते हो, तो जैसे आप जानते हो मौर्य साम्राज्य का उद्भव हुआ तो सोलह महाजनपदों में पूरा डिवाइडेड था। ठीक है, आज के समय में जैसे आप देखते होंगे संसद भवन के अंदर में जो हमारा फोटो लगा हुआ है, मैप लगा हुआ है भारत का, जिसमें अखंड भारत की बात की जाती है, अखंड भारत को दर्शाया गया है, जो सम्राट अशोक के टाइम का है। ठीक है, जो मौर्य काल के ही अगले पीढ़ी माने जाते हैं। ठीक है, माने जाते हैं क्या मतलब है, पीढ़ी है। साथ ही साथ यहाँ पे बात करें तो सोलह महाजनपदों को किस तरह से रेगुलेट किया जाता था, राजा को कैसे सर्वोपरि रखा जाता था, माना जाता था, राजा का ही आदेश सबके ऊपर लागू होता था, किस तरह से प्रशासन व्यवस्था था, राजनीतिक व्यवस्था किस प्रकार की थी, उसको यहाँ पे डिफाइन करोगे क्षेत्रीय राज्य से साम्राज्य तक। तो इस ब्लॉक के अंदर में दो चैप्टर आपके इंपॉर्टेंट रहेंगे, फर्स्ट चैप्टर और सेकंड। एक क्वेश्चन बनकर आना तय होता है इस ब्लॉक के अंदर में से। चलिए आगे बढ़ते हैं। बाकी के जो चैप्टर उसके अंदर में कुछ खास है नहीं आपको पढ़ने के लिए, तो यहाँ पे यही रहने वाला है। अगर आप सेकंड ब्लॉक की बात करेंगे, सेकंड ब्लॉक के अंदर में क्या पढ़ना है आपको, तो सेकंड ब्लॉक जिसके अंदर में हमें प्रारंभिक मध्यकालीन भारत के अंदर में किस तरह से राज्यों का उद्भव हुआ, ठीक है, जो स्टार्टिंग का मिडाइवल टाइम पीरियड था उसके अंदर में भारत के अंदर में किस तरह से राज्यों का उद्भव हुआ, तो यहाँ पे टोटल तीन चैप्टर आते हैं। चैप्टर नंबर अगर आप फाइव की बात करो तो चैप्टर नंबर फाइव के अंदर में सात जो सामंतवाद है ना, सामंतवाद से रिलेटेड क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेगा। सामंतवाद क्या है, भारत के अंदर में सामंतवाद का उदय किस प्रकार से हुआ, किस तरह का इसका स्वरूप रहा, ये क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल जाएगा चैप्टर नंबर फाइव के अंदर। चैप्टर नंबर फाइव का नाम है आपकी उत्तर भारत में सातवीं से लेकर बारहवीं शताब्दी के दौरान प्रारंभिक मध्यकालीन राजनीतिक पद्धतियों के बारे में, ठीक है। अब देखो इस बुक के अंदर हम आपको एक चीज और याद रखनी है कि जो टाइम पीरियड चैप्टर के नाम के अंदर में दिया हुआ है ना, वो आपको याद करके चलना पड़ेगा। जैसे जब बात किया जा रहा है कि सातवीं से लेकर बारहवीं शताब्दी, तो मतलब सामंतवाद का उदय सातवीं से लेकर बारहवीं शताब्दी के बीच में हुआ, तो भारत के सामंतवाद किस प्रकार का था, भारतीय संदर्भ में सामंतवाद किस प्रकार का रहा, ये आपको यहाँ पे बताना होगा, ठीक है। समझ में आता है? देखो क्वेश्चन इतना ईजी नहीं आएगा कि आपको डायरेक्ट पूछ लिया जाएगा कि भारत के अंदर में सामंतवाद बताओ, तो घुमा फिरा के पूछा जाएगा, ठीक है। शहरीकरण, जैसे शहरीकरण का क्या इंपैक्ट पड़ा सामंतवाद के ऊपर में, किस तरह से सामंतवाद पतन हुआ, कुछ भी क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछा जाएगा, तो थोड़ा सा आपको समझना भी पड़ेगा क्वेश्चन को। इसलिए मैं कहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा ना लास्ट ईयर के क्वेश्चन, जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है उनको पढ़ो, उनको सॉल्व करो, जिससे आपका ना एक माइंडसेट क्लियर हो कि क्वेश्चंस के पैटर्न क्या होता है। इसी के कारण से मैंने The E Nub के ऊपर में ऑलरेडी लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पर करवा रखे हैं, और अभी जो दो चार घंटे का टाइम है ना, जो लेसन्स मैं बता रहा हूँ उनको करो, साथ में कुछ टॉपिक्स देख लो, वो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कर लो, उसके बाद आप बैठकर लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पर की वीडियो जरूर देखें, जिससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है, ठीक है। आगे बात करते हैं तो आपका चैप्टर नंबर फाइव के अंदर में एक टॉपिक रह जाता है भारत में सामंतवाद का। सामंतवाद का भी टॉपिक दो तरह से पूछा जाता है, दो तरह का होता है। यहाँ पे तो आपका भारतीय संदर्भ में सिर्फ सामंतवाद पूछा जाएगा, पर भाई कई बार क्वेश्चन ये भी बनकर आता है कि यूरोपीय संदर्भ में सामंतवाद किस प्रकार का रहा, जो आपकी बुक में यहाँ पे नहीं आएगा, ठीक है, वो किसी और बुक के अंदर में पूछा जाता है, ठीक है। तो यूरोपीय संदर्भ में भी सामंतवाद होता है, भारतीय संदर्भ में भी सामंतवाद होता है, तो जब आप उसको डिस्क्राइब करोगे तो दोनों को अपना ध्यान में रखकर करना पड़ेगा, क्योंकि कई बार हम कंफ्यूज हो जाते हैं और यूरोपीय संदर्भ में सामंतवाद को डिस्क्राइब कर देते हैं, ठीक है। समझ में आता है सामंतवाद का चैप्टर। अगर चैप्टर नंबर सिक्स की ओर बढ़ते हो, जहाँ पे छठी से लेकर आठवीं शताब्दी के बीच के बारे में बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे चैप्टर नंबर सिक्स के अंदर में कुछ खास क्वेश्चन आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा, यहाँ पे एक ही क्वेश्चन रहेगा। अगर आप चैप्टर नंबर सेवन की ओर बढ़ोगे तो वहाँ पे भी कुछ खास है नहीं, पर दोनों के अंदर में सिक्स और सेवन के अंदर में क्वेश्चन क्या बनकर आता है कि छठी से लेकर बारहवीं शताब्दी तक या छठी से लेकर आठवीं शताब्दी तक, आठवीं से लेकर बारहवीं शताब्दी तक, ठीक है, जो प्रारंभिक भारत के अंदर में, जो मध्यकालीन भारत था, प्रारंभिक भारत का, वहाँ पर राजनीतिक संरचनाओं का विकास किस प्रकार से हुआ, ये क्वेश्चन बनकर आता है। तो आपको यहाँ पे टाइम जो है वो याद कर कर चलना पड़ेगा, ठीक है। समझ में आता है। आगे बढ़ते हैं चैप्टर जो ब्लॉक नंबर थर्ड की, और ब्लॉक नंबर थर्ड की बात करें मध्यकालीन राज्य के बारे में, तो मध्यकालीन राज्य जहाँ पे आपका जो चैप्टर नंबर एट से शुरू होगा, चैप्टर नंबर एट से लेकर इलेवन तक का पूरा जो चैप्टर है, अगर आप देखोगे मध्यकालीन भारत के अंदर में तो यहाँ पे कुछ खास क्वेश्चन नहीं है, but chapter number eight, nine, ten ये तीनों इंपॉर्टेंट चैप्टर हैं। इसमें से एक क्वेश्चन बनकर आना आपका तय है। चैप्टर नंबर एट के अंदर में पूछा जाता है कि दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत किस तरह से राज्य की प्रकृति रही, ठीक है, राज्य की प्रकृति मतलब राज्य के अंदर में किस तरह का प्रशासन व्यवस्था था, किस तरह का राज्य व्यवस्था था, किस तरह से राज्य को रेगुलेट किया जाता था, ठीक है, राज्य को रेगुलेट करने के लिए किस किन किन चीज़ों के ऊपर में ध्यान दिया जाता था, किस तरह से किस इतिहासकार ने क्या बोला है, इन सभी से रिलेटेड एक क्वेश्चन आपका बनकर आता है, ठीक है, दिल्ली सल्तनत व्यवस्था के अंतर्गत, ठीक है, राज्य की प्रकृति को लेकर। तो ये वाला चैप्टर आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। साथ ही साथ अगला चैप्टर आपका चैप्टर नंबर नाइन, जहाँ पे हम बात करते हैं विजयनगर बहमनी राज्य के बारे में। तो विजयनगर से रिलेटेड, बहमनी से रिलेटेड क्वेश्चन आना तय रहता है ऑलमोस्ट, जब भी अगर विजयनगर के बारे में पूछा जा रहा है तो आएगा ही आएगा क्वेश्चन। तो विजयनगर साम्राज्य का विकास किस प्रकार से हुआ, विशेषता किस प्रकार की थी, विस्तार की नीति किस प्रकार की रही, विजयनगर का पतन किस प्रकार से हुआ, बहमनी और विजयनगर के कॉन्फ्लिक्ट को बताइए। तो इस तरह से क्वेश्चन बनकर आते हैं। इतिहासकारों के बीच में क्या सुझाव है, मतभेद है, ठीक है, सिद्धांत है, वो उनके विचार क्या है विजयनगर और बहमनी को लेकर, कुछ भी क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जा सकता है। घुमा फिरा के पूछेगा, इतना ईजी नहीं रहता कि डायरेक्ट पूछ लेगा कि विजयनगर के बारे में बताइए, ऐसा नहीं पूछा जाता, ठीक है। तो वो थोड़ा सा आपको यहाँ पे विशेष फोकस करने की जरूरत रहेगी। साथ ही साथ चैप्टर नंबर टेन की ओर बढ़ोगे तो मुगल राज्य के बारे में पूछा जाता है कि मुगल राज्य की राज्य की प्रकृति किस प्रकार से रहा, इतिहासकारों ने क्या बोला मुगल राज्य के राज्य की प्रकृति के बारे में, प्रशासनिक व्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्था, सांस्कृतिक व्यवस्था किस प्रकार की थी, किस तरह से राज्य को रेगुलेट किया जाता था, ये क्वेश्चन बनकर आता है। यहाँ पे एक चीज़ और आपको ध्यान रखना है कि दिल्ली सल्तनत काल अलग टाइम पीरियड है, मुगल काल अलग टाइम पीरियड है। कई सारे स्टूडेंट्स ऐसे भी करते हैं कि कंफ्यूज हो जाते हैं, दिल्ली सल्तनत पूछा तो उनके माइंड में आ जाता है कि मुगल काल के अंतर्गत ही दिल्ली सल्तनत रहा। दोनों अलग अलग पूरा टाइम पीरियड है, दो अलग अलग पूरा वंश और समुदाय, जाति, खून सब अलग अलग लोगों ने राज किया है। तो सल्तनत काल अलग है, मुगल काल अलग है, तो दोनों को थोड़ा समझ कर आपको यहाँ पे डिफाइन करने की, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो इस थर्ड ब्लॉक के अंदर में तीन चैप्टर आपके इंपॉर्टेंट रहेंगे, यहाँ पे चैप्टर नंबर एट, नाइन और टेन। आगे हम बात करते हैं फोर्थ ब्लॉक की ओर अगर बढ़ोगे तो यहाँ पे फोर्थ ब्लॉक के अंदर में औपनिवेशीकरण के बारे में आपको पढ़ने के लिए मिलेगा, जो भाग एक और भाग दो के अंदर में डिवाइड है। अगर आप ये फोर्थ ब्लॉक को देखोगे तो पूरे फोर्थ ब्लॉक के अंदर में तीन चैप्टर, चार चैप्टर आते हैं आपको, ठीक है, चैप्टर नंबर बारह, तेरह, चौदह और पंद्रह। अगर आप बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह की बात करो तो चैप्टर नंबर बारह के अंदर में आपको सिंपल सा ये पूछने के लिए मिल जाता है क्वेश्चन कि अठारहवीं शताब्दी के अंदर में राजनीतिक व्यवस्था किस प्रकार की रही अठारहवीं शताब्दी की। तो कुछ खास ही क्वेश्चन है, इसको यहाँ पे अवॉइड कर सकते हो। जब चैप्टर नंबर तेरह पे जाते हो तो ये वाला क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट रहेगा कि औपनिवेशिक शक्तियां जो पुर्तगाल, डच और फ्रांसीसी थी, किस प्रकार से यहाँ पे भारत के अंदर में आई, किस तरह से उन्होंने अपना जो पूरा आधिपत्य था वो कायम किया। पुर्तगाली लोग आए, जैसे आप देखोगे पुर्तगाली का तो वास्को डी गामा, ठीक है, वास्को डी गामा के बारे में सबको जानते हैं कि भारत की खोज उनके द्वारा की गई, मसालों की खोज में आए थे। तो किस तरह से उन्होंने व्यापार पे आधिपत्य कायम किया, किस तरह से जो समुद्री मार्ग थे उस पर उन्होंने आधिपत्य कायम करने की कोशिश करी। भारतीय जो तटीय व्यापार था, ठीक है, जो समुद्र के किनारे वाले व्यापार क्षेत्र थे, उस पर किस तरह से पुर्तगालियों द्वारा कब्जा किया गया, डच लोगों को किस तरह से 25 साल की लीज के ऊपर में, मतलब एक एग्रीमेंट के ऊपर में भारत को दिया गया कि आप भारत के अंदर में व्यापार कर सकते हो, किस तरह से फ्रांसीसी कंपनी आई और किस तरह से उनका आधिपत्य रहा, इसके बारे में यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता ही आता है, तो इसको एक बार लेकर पढ़ सकते हो, ठीक है। तो चैप्टर नंबर थर्टीन इंपॉर्टेंट रहेगा और चैप्टर नंबर फोर्टीन भी आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, जहाँ पे हम बात करेंगे ब्रिटिश औपनिवेशिक राज्य के बारे में, ठीक है, कि ब्रिटिश उपनिवेशिक राज्य किस प्रकार थे, किस तरह से ब्रिटिश शासन किया गया, किस तरह से औपनिवेशिक राज्य कायम किए गए ब्रिटिश के ब्रिटिश शासन के अंतर्गत, ठीक है, ये आपको यहाँ पे बताना है। तो जो ये चार अलग अलग नाम है ना, पुर्तगाली, डच, फ्रांसीसी और ब्रिटिश, इन चारों को आपको डिटेल में स्टडी करना चाहिए, क्योंकि ये वाले जो टॉपिक है ना, एक ना एक क्वेश्चन बनकर इनमें से आता ही आता है। साथ ही साथ एक यहाँ पे क्वेश्चन इस ब्लॉक का ये भी रहता है कि राजसी राज जो राज्य और रियासतें थी ना, जैसे जो राजवाड़े थे उनके अंदर में लोकतांत्रिक व्यवस्था किस प्रकार की थी, किस तरह से वो राज कर रहे थे, क्या चीज़ें थी उनके वहाँ पे, ये भी एक क्वेश्चन के तौर पे देखा जाता है, ठीक है। रियासती के अंदर में ना जो रियासतें थे, ठीक है, राजाओं द्वारा जो छोटे छोटे डायनेस्टी राज्य राज्य थे, राजाओं द्वारा किस तरह से राज्य की उत्पत्ति हुई, किस तरह से राज्य को प्रशासनिक संरचना की गई, ठीक है, ये क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है, किस तरह से वो रेगुलेट करते थे, पूरा यहाँ पे व्यवस्था किस प्रकार का था, ये आपको बताने के लिए आता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन आप पढ़कर जाओगे। अगले ब्लॉक की ओर बढ़ते हैं। ब्लॉक नंबर अगर हम बात करें ब्लॉक नंबर फाइव की ओर, प्रशासनिक और संस्थागत संरचनाओं के बारे में, तो यहाँ पर भी आपको चार लेसन आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, तीन लेसन है, सॉरी तीन लेसन है जिसमें सोलह, सत्रह और अठारह मिल जाते हैं आपको देखने के लिए। तो यहाँ पे अगर आप लेसन नंबर सोलह की बात करो तो यहाँ पे चोल और पल्लव पांड्यन साम्राज्य की प्रकृति किस प्रकार की रही, ठीक है, प्रशासन व्यवस्था किस प्रकार का था, राज्यशाही प्रकृति किस प्रकार की रही, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेंगे। अगला चैप्टर अगर आप देखोगे चैप्टर नंबर सेवेंटीन, जहाँ पे हम उत्तर भारत के प्रशासनिक संस्थागत संरचनाओं के बारे में बात करते हैं, तो यहाँ पे ना ये दो चैप्टर जो है आपके चैप्टर नंबर सिक्सटीन और चैप्टर नंबर सेवनटीन, जहाँ पे हम बात करते हैं भारत के संपूर्ण विस्तार के बारे में, ठीक है, कि किस तरह से प्रशासनिक व्यवस्था था, किस तरह से संस्थागत संरचनाएं थी, जो भी इंस्टीट्यूशंस बनाए गए थे, किस तरह से उनकी संरचनाएं की गई थी, ठीक है, तो किस तरह से पूरा साम्राज्य को रेगुलेट किया जाता था। एक क्वेश्चन के अंदर में प्रायद्वीपीय भारत के बारे में बात करते हैं, दक्षिण भारत के बारे में बात करते हैं, जहाँ पे चेर, चोर, पांड्यन जो पल्लव वंश थे उनके बारे में डिस्कस किया जाता है, और वहीं पर उत्तर भारत की जब हम बात करते हैं तो मौर्य साम्राज्य के बारे में बात किया जाता है, क्योंकि उस टाइम पीरियड के अंदर में मौर्य साम्राज्य का ही पूरा उत्तर भारत पर आधिपत्य था। ऐसा नहीं था कि बटा हुआ था कि अवध इधर अलग है वो अलग, ऐसा कुछ नहीं था। तो मौर्य साम्राज्य के बारे में प्रॉपर क्वेश्चन बनकर आता है। तो दोनों के अंदर में क्वेश्चन पूछे जाने का सेम पैटर्न रहता है कि प्रशासनिक व्यवस्था, संस्थागत संरचनाओं के बारे में बताइए, तो दोनों को आपको यहाँ पे लेके चलना है। ये दोनों क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट रहे। लास्ट वाला चैप्टर यहाँ पे अवॉइड कर सकते हो, ये आपका क्वेश्चन विधि और न्यायिक पद्धति जो है इसको यहाँ पे हटा सकते हो, बाकी ये दोनों चैप्टर इंपॉर्टेंट रहेंगे। दोनों में से एक क्वेश्चन बन जाता है अगर बना तो, ऐसा पॉसिबल नहीं कि हर ब्लॉक में से एक क्वेश्चन आए, बट एक क्वेश्चन के हिसाब से आप यहाँ पे लेके चल सकते हो।
ब्लॉक नंबर सिक्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे प्रशासनिक एवं संस्थागत संरचनाओं के बारे में बात बात किया जा रहा है कि इसके अंदर में भी तीन लेसन आपको देखने के लिए मिलेंगे, विजयनगर, बहमनी और दूसरे राज्य। दोबारा से यहाँ पे विजयनगर से रिलेटेड क्वेश्चन आता है, तो विजयनगर का जो नायक व्यवस्था था वो किस प्रकार का था, बहमनी के अंदर में प्रशासनिक ढांचा किस प्रकार का था और बंगाल के प्रशासनिक ढांचे किस प्रकार के रहे, ये क्वेश्चन बनकर आता है। तो विजयनगर के जो छोटे छोटे जो व्यवस्था थी ना साम्राज्य के अंदर में, प्रशासनिक व्यवस्था के जो अंग थे उसके बारे में क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जाता है। और टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के अंदर में नायक व्यवस्था हो गया, ठीक है, आप बात करो तो बंगाल की प्रशासनिक ढांचा हो गया, बहमनी का प्रशासनिक ढांचा हो गया, ये टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के अंदर में भी क्वेश्चन बन आता है। यहाँ पे विजयनगर के साथ साथ जो जैसे दिल्ली सल्तनत की बात करो तो दिल्ली सल्तनत का भी क्वेश्चन यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, मुगल साम्राज्य का भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ये तीनों चैप्टर दोबारा से रिपीट हो रहा है, इस बात का ध्यान रखना। पहले जो पूछा गया था वो अलग व्यवस्था के ऊपर में क्वेश्चन था, अब यहाँ पे जो पूछा जा रहा है वो अलग है। चैप्टर नंबर 19 दिल्ली सल्तनत की अगर बात करो तो दिल्ली सल्तनत की प्रशासनिक व्यवस्था किस प्रकार का है, दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत केंद्रीय जो प्रशासनिक व्यवस्था था वो किस प्रकार का था, ये क्वेश्चन बनकर आता है। तो यहाँ पे ये तीनों जो चैप्टर है ना, दिल्ली सल्तनत, विजयनगर और मुगल साम्राज्य, तीनों को आप पढ़कर चलोगे, इंपॉर्टेंट है। मुगल साम्राज्य के अंदर में भी अगर आप देखोगे तो मुगल साम्राज्य का किस प्रकार से जो मनसबदारी व्यवस्था था या केंद्रीय प्रशासन व्यवस्था था, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेगा मुगल साम्राज्य के अंतर्गत। यहाँ पे आपका जो चैप्टर नंबर 22 है जिसमें हम बात करते हैं अठारहवीं शताब्दी के उत्तराधिकारी राज्यों के बारे में, तो यहाँ पे ना मुगलों के टाइम पे क्या था, और जैसे उस समय के जो अठारहवीं शताब्दी के अंदर मुगलों के टाइम की बात छोड़ दो, ईस्ट इंडिया कंपनी जब भारत के अंदर में थी अठारहवीं शताब्दी के अंदर में, तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने एक उत्तराधिकारी नियम बनाया जिसके अंतर्गत क्या होता था, किसी भी राजा को उत्तराधिकारी घोषित करने का अधिकार नहीं था, ठीक है, कि किसी को भी गोद लेकर घोषित कर दिया, अगर वो उसके खून का है तभी वो राजा बन सकता है, अदरवाइज नहीं बन सकता, और पूरा राज्य ईस्ट इंडिया कंपनी के कंट्रोल में आ जाती थी। तो यहाँ पे उत्तराधिकारी राज्य का मतलब क्या था ये, पर जो मैं टॉपिक आपको उत्तराधिकारी का समझा रहा हूँ ना, ये आपका आगे आएगा, ठीक है। यहाँ पे उत्तराधिकारी राज्य का मतलब ये है ना, अठारहवीं शताब्दी के अंदर में जैसे मुगल राज्य एक अपने पीक पे आ चुका था, पीक पे आने के बाद उसका पतन की ओर बढ़ता है। पतन की ओर बढ़ने का एक मेन रीजन रहता है अठारह सौ सत्तावन के बाद ना जो उनकी शासन व्यवस्था रही या फिर जो भी शासक बने वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर बने, शक्तिहीन बने, जिसके कारण से जो मुगल राज्य था वो पतन की ओर बढ़ने लगा और वहाँ पे उत्तराधिकारी राज्य का अनाउंसमेंट शुरू हुआ। जैसे मुगल राज्य पतन हुआ तो उसके बाद जो भी साम्राज्य उसके अंतर्गत आते थे, जो भी क्षेत्रीय राज्य उसके अंतर्गत आते थे, अपने आप को उन्होंने स्वतंत्र घोषित करना शुरू कर दिया। तो ये क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। तो ये वाला चैप्टर भी इंपॉर्टेंट रहेगा, जिसके अंदर में देखोगे चैप्टर नंबर 22 के अंदर में तो अवध के जो नवाब थे, हैदराबाद के जो निज़ाम थे, ठीक है, ये सारे अपने आप को ना स्वतंत्र घोषित करना शुरू कर देते, भैया अब तो मैं यहाँ का खुद ही राजा हूँ, तुम कौन हो, मुगलों को मैं जानता ही नहीं। ये चीज़ें यहाँ पे देखने के लिए मिलती हैं। जबकि पहले वो जो अवध हो चाहे हैदराबाद हो, वो सारे मुगलों के अधीन ही कार्य करते थे, पर बाद में उन्होंने अपने आप को स्वतंत्र रखना शुरू कर दिया, अपने आप को स्वतंत्र घोषित करना शुरू कर दिया और अपने आप को अलग किया मुगलों से। तो इस कारण से यहाँ पर उत्तराधिकारी राज्य के तौर पर उनको देखा जाता है। तो ये वाला क्वेश्चन रहेगा। जो मैंने आपको बताया ना ईस्ट इंडिया कंपनी वाला, वो अलग टॉपिक है, वो आपको मतलब आगे आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है, समझ में आता है। आगे बढ़ते हैं।
आगे मैं बात करूँ तो जो आपका अगला ब्लॉक, इस पूरे ब्लॉक के अंदर में तीन ही चैप्टर रहेंगे, तीनों चैप्टर को आपको पढ़ के चलना है। दिल्ली सल्तनत, विजयनगर, बहमनी राज्य और मुगल राज्यों के बारे में। तीनों के अंदर में क्वेश्चन का पैटर्न सेम रहता है, बट यहाँ पे थोड़ा डीपली प्रशासन व्यवस्था के जो अंग है उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है, चाहे दिल्ली सल्तनत की बात करो, चाहे विजयनगर की बात करो, चाहे मुगल साम्राज्य की बात करो, तो यहाँ पे थोड़ा सा पढ़ के चलोगे। और तीनों चैप्टर में से टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन ही बनकर आता है। मुगल साम्राज्य के अंदर में मनसबदारी व्यवस्था से रिलेटेड क्वेश्चन बनकर आएगा। दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत भी देखोगे तो दिल्ली सल्तनत के अंदर में किस तरह से प्रशासनिक व्यवस्था था या दिल्ली सल्तनत का स्वरूप किस प्रकार का था, ये टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन में आ जाता है। या फिर विजयनगर बहमनी के अंदर में, जैसे विजयनगर के अंदर में देखोगे नायक व्यवस्था था, तो नायक व्यवस्था किस प्रकार का था, बहमनी का प्रशासनिक ढांचा किस प्रकार का था, ये क्वेश्चन यहाँ पे बनकर आता है। तो इनको पढ़कर चलोगे। उत्तराधिकारी, मुगल पतन होने के बाद जो अपने राज्य अपने आप को स्वतंत्र घोषित करने लगे तो उनको हम उत्तराधिकारी राज्य के तौर पर डिफाइन करते हैं। ठीक है, समझ में आता है। अगले ब्लॉक की ओर बढ़ते हैं, ब्लॉक नंबर सेवन, जहां पे हम बात करते हैं उपनिवेशीकरण के बारे में। अगर आप इस ब्लॉक नंबर सेवन को देखोगे, जो आपका लास्ट ब्लॉक है, जहां पे हम चैप्टर नंबर 23 से लेकर 27 तक की पढ़ते हैं, तो यहाँ पर आपके कुछ चैप्टर रहते हैं जो इंपॉर्टेंट है। अगर 23 लेसन को देखोगे तो यहाँ पे उप, जो ब्रिटिश राज्य की विचारधारा है ना, इसके बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है। अब यहाँ पे ब्रिटिश राज्य को लेकर, जो ब्रिटिश जिन्हों जैसे ब्रिटिश सरकार ने उत्तराधिकारी नियम बनाया था, उत्तराधिकारी नियम के बाद क्या हुआ कि कोई भी राजा जिसका अपना बच्चा नहीं हुआ वो किसी बच्चे को गोद नहीं ले सकता, जिसके कारण से पूरा राज्य का जो अगला राजा होगा वो कोई नहीं बन सकता, और उसके बाद जो पूरा राज्य है वो ईस्ट इंडिया कंपनी के कंट्रोल में आ जाती थी। साथ ही साथ कुछ राजाओं के साथ उन्होंने संधि करी जो ईस्ट इंडिया कंपनी को अपने यहाँ पे आने देते थे, और उनको एक रूल ये रहता था कि जो भी विदेशी जो संबंध होंगे ना, विदेशी संबंध या विदेशी नीति होगी वो ईस्ट इंडिया कंपनी तय करेगी, और राज्य के अंदर में किस तरह से रेगुलेट करना है, क्या नियम कानून बनाना है, क्या प्रशासन व्यवस्था होगा, वो क्षेत्रीय राज्य या राजवाड़े तय कर सकते थे। तो इस तरह से ना ब्रिटिश, इस तरह से ना मतलब आइडियोलॉजी के साथ में ब्रिटिश राज्यों का उद्भव हमें देखने के लिए मिल जाता है, जो उनके अधीन कार्य करते थे। साथ ही साथ अगर इस चैप्टर के अंदर में क्वेश्चन देखोगे तो आइडियोलॉजिकल बेस पे क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे रोमांसवादी जो लोग थे उनको भारतीय राजनीतिक व्यवस्था के अंदर में क्या उनकी आइडियोलॉजी रही रोमांसवादियों की, ठीक है, वो बताना होता है। या फिर उपभोक्तावादी जो लोग थे उनकी क्या आइडियोलॉजी थी, ये यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आ जाता है। भारतीय राजनीति की जो राज, सामाजिक राजनीतिक व्यवस्था थी वो किस प्रकार की थी, ये पूछा जाता है, तो यहाँ पे इसको पढ़ सकते हो। अगला chapter twenty number chapter number twenty four की अगर बात करोगे, गतिविधियां। अब ईस्ट इंडिया कंपनी ऐसी नहीं थी कि सिर्फ राज कर रही थी, पैसे लूट रही थी, भारत के अंदर में कार्य भी करी। तो यहाँ पे न्यायपालिका व्यवस्था का स्थापना करना हो, चाहे रेलवे व्यवस्था की स्थापना करना हो, तो रेलवे से रिलेटेड भी कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि रेलवे का क्या इंपॉर्टेंट रोल रहा, किस तरीके से रहा, ये क्वेश्चन बनकर आता है, तो आप यहाँ पे उसको बता सकते हो रेलवे से रिलेटेड, ठीक है। ये वाला चैप्टर इंपॉर्टेंट रहेगा रेलवे वाला। अगर आप संसाधनों की बात करो चैप्टर नंबर ट्वेंटी फाइव का, तो यहाँ पे कुछ खास नहीं रहता, भूमि बंदोबस्त, स्थायी बंदोबस्त, भू राजस्व जैसे रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। अगला क्वेश्चन जो आपका रहता है ना, हस्तक्षेप और विस्तार का, शिक्षा और समाज के बारे में, तो भारत के अंदर में अंग्रेजी शिक्षा का किस तरह से विस्तार हुआ, ठीक है, किस तरह से विस्तार किया गया अंग्रेजी शिक्षा का, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आता है और ये इंपॉर्टेंट चैप्टर रहेगा, कई बार क्वेश्चन बनकर आ जाता है। अगला चैप्टर जो इसका आएगा चैप्टर नंबर 27, जहाँ पे हम औपनिवेशिक राज्य के अंत के बारे में बात करते हैं। तो कुछ खास क्वेश्चन नहीं रहता। उत्तर जो औपनिवेशिक काल था, उत्तर औपनिवेशिक काल मतलब क्या, औपनिवेशिक काल खत्म होने के बाद का जो समय पीरियड रहा उसके अंदर में भारतीय राज्य की जो मुख्य विशेषता थी किस प्रकार की थी, किस तरह से उनको स्वायत्तता दी गई, किस तरह से उनका विकास हुआ, इसके बारे में आपको देखने के लिए मिल जाता है। जैसे आप देखोगे उत्तर औपनिवेशिक काल के अंदर में तो भारत टोटल पाँच सौ पैंसठ टुकड़ों के अंदर में बटा हुआ था, जो राजवाड़ों के तौर पे जाने जाते थे पाँच सौ पैंसठ राजवाड़े, तो उनको किस तरह से जोड़ा गया, क्या चीज़ें की गई, उससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको आता है। तो पूरे बुक को मैंने आपको समझाया कि कौन कौन से लेसन है। टोटल 27 लेसन है, सभी लेसन को पढ़ने की जरूरत नहीं है। हर ब्लॉक के अंदर में दो तीन दो तीन लेसन है, ऑलमोस्ट मान के चल सकते हो दस ग्यारह लेसन आपको पढ़ने हैं। अब दस ग्यारह भी बहुत ज़्यादा बड़ा लग रहा होगा तो किस तरीके से पढ़ सकते हो, क्या पढ़ सकते हो, ये मैं आपको थोड़ा सा क्लियर करूँ। आपको दस बारह लेसन ऐसा नहीं है कि दस बारह लेसन पूरा एकदम डिट्टो कंप्लीट करना है, उसके अंदर में टॉपिक है, ठीक है, जो मैंने आपको टॉपिक बताया। अगर आप ध्यान से वीडियो देख रहे हो तो आपने आपको मैंने टॉपिक बताया कि पहला लेसन के अंदर में, पहला ब्लॉक के अंदर में दो टॉपिक है, ठीक है। तो आपको सामंत, जैसे जो पहला लेसन के अंदर में दो टॉपिक है, तो पहला आपका यहाँ पे आ जाता है कि किस तरह से जो <clears throat> पहले लेसन के अंदर में आप देखोगे जो टॉपिक का पहला मैंने क्या बताया था आपको कि भू भू सीमांकित राज्य वाले के बारे में और आपका जो तमिल का मुख्य तंत्र था उसके बारे में मैंने बताया कि तमिल का मुख्य तंत्र किस प्रकार से रहा। तो दो टॉपिक आपको देखने के लिए मिलेंगे। देखो मैं बताते बताते मैं खुद बोल रहा हूँ कि कौन से टॉपिक थे, ठीक है। तो पहले ब्लॉक के अंदर में दो टॉपिक आपका मुख्य तंत्र के बारे में और जो भू सीमांकित राज्य था या मौर्य राज्य की प्रकृति था उससे रिलेटेड टॉपिक आ जाता है। तो सिर्फ आपको टॉपिक को पढ़ना है, टॉपिक इजी है, 500 वर्ड के अंदर में आराम से आंसर आपकी बुक में दिख जाएगा। थोड़ा सा टॉपिक पढ़ लो, उसको डिटेल में समझ लो। ऑलरेडी मैंने The E Nub के ऊपर वीडियोस डाल रखी है, वहाँ से आपको थोड़ा सा देख लो, उससे आइडिया मिल जाएगा। और रिक्वेस्ट ये रहेगा कि अगर आपको वीडियो हमारी वैल्यूबल लग रही है तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों तक भी पहुँचाएँ जिससे वो भी इस वीडियो का बेनिफिट उठा सकें। अब यहाँ पे मैं बात करूँ जैसे कि ये पूरा देखोगे कि कितने लेसन थे, क्या लेसन थे, तो ऑलमोस्ट 10 से 11 लेसन बनते हैं और 10-11 टॉपिक के तौर पे उसे लेके चलो, क्योंकि वो सिर्फ टॉपिक थे, लेसन्स नहीं थे, ठीक है। अगर वो 10-11 टॉपिक को अगर आप करके जाते हो तो उसमें से 3-4 टॉपिक आना तय रहता है, आराम से आप उसको कर सकते हो। तमिल का मुख्य तंत्र हो गया, मौर्य राज्य की प्रकृति हो गई, सामंतवाद हो गया, विजयनगर हो गया, बहमनी हो गया, मुगल व्यवस्था हो गई, चाहे सल्तनत, दिल्ली सल्तनत काल हो गया। तो ये कुछ टॉपिक तो ऐसे टॉपिक है ना, रिपीटेड टॉपिक है, हर बार कुछ ना कुछ क्वेश्चन बनकर ही आता है। सिर्फ मैंने जो टॉपिक बताया ना, वो टॉपिक अगर आप पढ़ के जा रहे हो तो भी इसमें से 2-3 क्वेश्चन बनकर आएगा, जो भी मैंने रफली बोला, ठीक है। मुगल काल हो गया, सल्तनत काल हो गया, विजयनगर हो गया, ठीक है, मौर्य काल हो गया, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन भी पढ़ के जा रहे हो तो भी एक दो क्वेश्चन आपका फंस जाएगा। तो वहाँ पे इस तरीके से करना है, इस तरीके से अपना जो भी मैंने टॉपिक बताया है उसको स्टडी करो, थोड़ा सा टाइम दो, समझो, और थोड़ा सा अगर टाइम बचता है आपके पास ना तो लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पर की जो वीडियो है, एक घंटे की वीडियो है ऑलमोस्ट, उसको आराम से प्ले करके सुनो, समझो कि किस तरह के क्वेश्चन के पैटर्न है। सबसे मेन चीज़ है क्वेश्चन के पैटर्न को समझना। और ये बार बार मैं क्यों हर वीडियो के अंदर में बोल रहा हूँ, तो इसका रीज़न ये है कि इस बार जो भी क्वेश्चन पेपर आ रहा है आपका, अभी तक जितने भी Exam हुए हैं सभी में क्वेश्चन ज़्यादा घुमाकर पूछा गया है। और कल सेकंड ईयर का Exam हुआ था MA history MHI-04 का, MA History के अंदर में, तो सेकंड ईयर वाले क्वेश्चन पेपर के अंदर में सारे क्वेश्चन ईजी थे, पर सभी क्वेश्चन का पैटर्न घुमाकर चेंज किया गया, घुमाकर पूछा गया। अब ना बच्चों को समझ में नहीं आता यार क्या कहाँ से आ गया क्वेश्चन, क्या पूछ रहा है ये, क्या लिखूं इसके अंदर में। बट अगर वो ईजी लैंग्वेज में पूछेगा तो यार MA History का मतलब ही नहीं रहेगा। और वहाँ पे थोड़ा सा आपको अपना सोच भी विकसित करना पड़ेगा, क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा डायरेक्टली, बुक के अंदर में क्या आंसर है नहीं पता, नहीं जानना उसे, ठीक है। उसको ये जानना है कि भैया जो सामने बैठा ना बंदा, उसका क्या मानना है, उसका क्या आइडियोलॉजी है, आपकी आइडियोलॉजी को पूछेगा। तो इसको थोड़ा विकसित करके थोड़ा सा ज़्यादा पढ़ोगे, डिटेल में समझोगे, तब आप अपना ओपिनियन भी वहाँ पे रख पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं वीडियो एंड करूँगा। रिक्वेस्ट यही रहेगा कि लास्ट फाइव ईयर की वीडियोस देख लें, ऑलरेडी डली हुई है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियोस देख लें, वो भी ऑलरेडी डली हुई है। मैं लाइव सेशन भी लेने वाला था कल, but just because of some health issue मैं नहीं ले पाया, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। बट आगे हम किसी और लाइव सेशन के अंदर में मिलेंगे MHI-05 के लिए। तो यहाँ पे वीडियो एंड करते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर में। Bye bye, take care, all the best.